नमस्ते दोस्तों, मैं VEVEKMANTRI, आपका न्यूमरोलॉजिस्ट, दोस्त, counsellor and a clinical hypnotherapist. आज हम लोग एक बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक पे बात करेंगे, that is relationship and numerology. Relationship and numerology, जैसा आपने सही सुना। हम देखते हैं बहुत बार अपनी लाइफ में कि बहुत से लोगों के साथ अपने relationship बहुत अच्छे होते हैं, कुछ लोगों के साथ ख़राब होते हैं, कुछ लोगों के साथ तो बहुत ही अच्छे हो जाते हैं। तो कभी आपने सोचा है कि ये क्यों होता है? Yes, most of the times, maximum times आपने जो नंबर्स होते हैं, हम जिस नंबर पे पैदा हुए हैं वो नंबर्स बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं आपके उनके साथ रिलेशनशिप्स को आगे किस तरह से बढ़ाना है, किस तरह से कहाँ पर कंट्रोल करना है, ये सब चीज़ों के लिए। बट अब ये सोचिए कि आपकी शादी हो चुकी है, अब आप किसी न्यूमरोलॉजिस्ट के पास जाते हो, अच्छी खासी शादी चल रही है, किसी भाई साहब के पास आप जाते हो, वो कहते हो अरे भाई साहब आप तो ना, आपके तो नंबर्स एंटी है, अब क्या आप आपके वाइफ को छोड़ दोगे, आपके हस्बैंड को छोड़ दोगे? नहीं। बट होता क्या है, बहुत बार Numerology में ये एंटी नंबर के कंसेप्ट्स में डर पैदा होता है एंड ये डर ही सारी मुसीबतों का जड़ होता है। मैक्सिमम रिलेशनशिप्स जो टूट जाते हैं ये होते हैं डर की वजह से, ये होते हैं गलत फहमियों की वजह से। एंड ये गलत फहमियाँ बहुत बार गलत तरीके से जब आप किसी चीज़ को प्रोजेक्ट करते हो तो उस वजह से होती है। अगर आपके नंबर्स एंटी हैं, फॉर एग्जांपल अगर कोई आठ को पैदा हुआ है, उसका स्पाउस अगर नाइन को पैदा हुआ है, कोई अगर एक नंबर को पैदा हुआ है, उसका स्पाउस आठ को पैदा हुआ है, या इस तरह से अगर आपके कॉम्बिनेशंस हैं, तो दोस्तों डरने की ज़रूरत नहीं है। अगर भी आज आपकी लाइफ में मुश्किल आ रही है, बट उन बेचारे ग्रह तारों को दोष मत दो। फोकस करो कि अगर कोई जिस नंबर पे पैदा हुआ है उस नंबर के ट्रेट्स क्या हैं, उस नंबर का इंसान एग्जैक्टली चाहता क्या है। एंड जब आप उन कमियों पे, उसके पॉजिटिव एंड उसके नेगेटिव चीज़ों पे जब आप काम करोगे तो आप देखोगे कि आपकी लाइफ आसान होनी शुरू हो। जिन लोगों के भी लाइफ में दिक्कत आ रही है, मैरिड लाइफ में दिक्कत आ रही है, सबसे पहले ये देखो कि आपके स्पाउस का नंबर क्या है एंड उस स्पाउस का जो नंबर है उस स्पाउस के नंबर के ट्रेट्स क्या हैं। एंड अगर आप उन ट्रेट्स को समझो तो आप देखोगे कि आप उनकी लाइफ में भी वैल्यू एडिशन कर सकते हो एंड खुद की लाइफ में भी वैल्यू एडिशन कर सकते हो। तो आज हम उन नंबर्स को ही समझेंगे। एक से नौ तक जितने नंबर्स हैं, इसको एक वर्कशॉप की तरह ले लो, एक relationship वर्कशॉप समझ लो, एक relationship वर्कशॉप फॉर Numerology इस तरह से समझ लो। ये बिल्कुल आपके बहुत से लोगों को, आपको सुनने वालों को या आपके दोस्तों को काम आएगा। कोशिश कीजिए इसके नोट्स बना लीजिए, आपको बहुत मज़ा आएगा। तो अब हम जाते हैं सबसे पहले बर्थ नंबर वन मतलब जो लोग एक तारीख को पैदा हुए हैं, एक, दस, उन्नीस एंड अट्ठाईस तो ये लोग जो हैं, ये क्रिएटिव होते हैं सेल्फ स्टार्टर होते हैं सेल्फ मोटिवेटेड होते हैं, इनमें लीडरशिप क्वालिटी बहुत ज़्यादा होती है। They always want to take charge of the situation हम हर एक नंबर को देखेंगे, उसके बाद आगे जाके समझ लेंगे। जो दो तारीख को पैदा होते हैं, ये लोग बहुत ज़्यादा कंपैशनेट होते हैं डिप्लोमेटिक होते हैं डिप्लोमेसी इनमें होनी ही चाहिए। फिर बहुत ही मृदुभाषी होते हैं सॉफ्ट स्पोकन होते हैं। दो तारीख को पैदा होने वाले लोग मतलब दो, ग्यारह, बीस एंड उनतीस। तीन तारीख को जो लोग पैदा होते हैं, ये लोग एक्सप्रेसिव होते हैं, नहीं है तो होना ही चाहिए इनको। इनका एक्सप्रेशन बहुत इंपॉर्टेंट होता है। अगर ये एक्सप्रेस नहीं करेंगे तो दिक्कत आती है। तीन तारीख मतलब तीन, बारह, इक्कीस एंड तीस तारीख। तो ये लोग अगर अपने एक्सप्रेशन पे ध्यान दे, अगर ध्यान से अपने बातों को सामने वाले को समझा पाए तो इनके मैक्सिमम मिसअंडरस्टैंडिंग्स क्लियर हो जाते हैं। फिर आते हैं नंबर चार पे। नंबर चार वाले जो लोग हैं, ये बहुत ज़्यादा प्रैक्टिकल होते हैं, ऑर्गेनाइज होते हैं, नहीं है तो होना चाहिए इनको। इन्होंने अपने प्लान्स को जितना हो सके जब तक कंप्लीट ना हो, अपने अंदर ही छुपा के रखो भाई साहब, वरना तकलीफ होती है। They have to be more practical towards the life they have to see that they are able to focus on the positive aspect चार तारीख को पैदा होने वाले मतलब चार, तेरह, बाईस एंड इकतीस। जो लोग पाँच तारीख को पैदा होते हैं, इन लोगों ने हमेशा एक बात पे ध्यान देना चाहिए कि ये फ्रीडम लवर्स होते हैं। इनको हमेशा देखना चाहिए कि खुद की आइडेंटिटी को कैसे सही तरीके से प्रोजेक्ट करें। इनका कम्युनिकेशन स्किल अगर वीक है तो इन्होंने कम्युनिकेशन पे काम करना चाहिए। कैसे करना है आगे देखेंगे, क्योंकि मैंने जैसे कहा ये पूरा वर्कशॉप मैं आपको दे रहा हूँ, तो इन्होंने उस चीज़ पे ध्यान देना चाहिए। इन्होंने अपनी आइडेंटिटी को क्रिएट करने की तरफ भी फोकस देना चाहिए। अब आते हैं नंबर छः पे। नंबर छः पर जो लोग पैदा होते हैं, मतलब छः, पंद्रह एंड चौबीस तारीख, तो ये लोग जो होते हैं ये फैमिली ओरिएंटेड भी होते हैं। Six is all about love, six is all about expression. जैसा तीन भी एक्सप्रेशन है वैसे ही सिक्स है, सिर्फ फैक्टर्स अलग हैं। तो six is also about love. छः नंबर आपका घर, फैमिली, लव, डिवोर्स प्लस आपकी कमिटमेंट, ये भी छः नंबर पर डिपेंड होती है। कैसे वो आगे देखेंगे। फिर सात नंबर, सात नंबर पर जो लोग पैदा होते हैं मतलब सात, सोलह एंड पच्चीस, ये लोग बहुत ज़्यादा इंट्रोवर्ट होते हैं या बहुत ज़्यादा सोचने वाले होते हैं। ये हमेशा किसी बात को करने से पहले दस बार सोचेंगे, हमेशा देखेंगे कि अपने प्लान्स को सीक्रेटिव रखें, हमेशा देखेंगे कि अंदर ही अंदर सोचते जाएंगे। इनका ये फेवरेट गाना होता है कि आईने के सौ टुकड़े करके हमने देखे हैं, एक में भी तन्हा थे हम, सौ में भी अकेले हैं। ये आज सात नंबर के लिए बहुत फिट बैठता है गाना। फिर आठ नंबर पे आते हैं। आठ मतलब जो लोग आठ तारीख को पैदा हुए हैं, सत्रह को पैदा हुए हैं, छब्बीस को पैदा हुए हैं, ये लोग जो होते हैं ये बहुत ज़्यादा जजमेंटल होते हैं। इन लोगों को सही एंड गलत का फैसला करने में बड़ा मज़ा आता है। प्लस ये स्लो मूवर होते हैं, कोई भी डिसीजन जल्दबाजी में नहीं लेंगे। एंड इनकी लाइफ हमेशा उसी हिसाब से चलती है कि yes they try to find out outcome क्या है, पर्पस क्या है। नौ तारीख को जो पैदा होते हैं ये परफेक्शनिस्ट होने की कोशिश करते हैं, परफेक्शनिस्ट होते हैं, इनको गुस्सा भी कभी कभी जल्दी आता है। नौ तारीख वाले लोग जो होते हैं मतलब नौ, अठारह एंड सत्ताईस, इन लोगों ने हमेशा देखना चाहिए कि अपने काम को पूरी तरह से ख़त्म कर दें। अपने कामों को इन्होंने कभी आधा नहीं छोड़ना चाहिए, फोकस करना चाहिए कि अपने कामों को ख़त्म करें। अपने लाइफ में देखें कि कंप्लीशन जिस तरह से करेंगे तो चीज़ें आसान हो जाएंगी। अब आपने नौ नंबर्स तो समझ लिए, बिल्कुल मुझे यकीन है, एंड जिन्होंने लिख के नहीं लिया है प्लीज़ लिख लो, ये पूरा लिख लो एंड फिर उसके बाद समझने की और कोशिश कर लो। अब हम एक केस स्टडी लेते हैं। फ़र्ज़ करो कोई हस्बैंड है जो बी एन फाइव है एंड कोई वाइफ है जो से बी एन एट है, या चलो जो सबसे ज़्यादा Numerology में एंटी कॉम्बिनेशंस माने जाते हैं चार एंड आठ, ये कॉम्बिनेशंस को ले लेते हैं। सपोज फर्ज करो हस्बैंड चार नंबर का बॉर्न है एंड वाइफ आठ नंबर की बॉर्न है। Numerology के हिसाब से ये नंबर्स एंटी है, बट मैं कहूँगा कि भले ही एंटी है फिर भी इनकी मैरिड लाइफ बहुत अच्छी हो सकती है, हंड्रेड परसेंट हो सकती है। यहाँ पर अब इनको कहाँ फोकस करना चाहिए, तो यहाँ पर हस्बैंड को देखना चाहिए कि वाइफ का नंबर आठ है। वाइफ का नंबर आठ है mean she is slow in taking decision, she is thinking twice, she wants judgement, she she looks out for the outcome first. Wife हमेशा ये देखेगी, जो चार नंबर वाले हस्बैंड की बात कर रहा हूँ जिनकी वाइफ आठ नंबर की है या स्पाउस वाइसा वर्सा कर दीजिए, तो ये हमेशा देखेंगे कि इनका पार्टनर जो है ये स्लो मूविंग है, इसको जल्दबाजी बिल्कुल पसंद नहीं है। तो यहाँ पर दिक्कत क्यों आती है कि चार एंड आठ वाले एंड आठ वाले जो वाइफ है या स्पाउस है वो अपने पार्टनर को कैसे देखेगा कि अरे मैं कुछ सोच समझ के डिसीजन ही नहीं लेते। यहाँ पर म्यूचुअल अंडर मिसअंडरस्टैंडिंग ज़्यादा होती है क्योंकि चार नंबर जो है वो सीक्रेटिव होता है, ऑर्गेनाइज होता है, प्रैक्टिकल होता है, वो अपनी चीज़ें नहीं बताएगा, तो स्पाउस हमेशा उसको मिसअंडरस्टैंड करेगा या करेगी। तो दोनों के जो ट्रेट्स हैं जिन जिन लोगों को लगता है कि सपोज़ अपनी मैरिड लाइफ में कोई दिक्कत है तो प्लीज़ अपने अपने ट्रेड्स सबसे पहले पेपर पे एक कॉलम बना लीजिए, एक डिवाइड कर दीजिए दो, एक पेज को दो हिस्सों में। अपने ट्रेड्स लेफ्ट में लिख लीजिए, स्पाउस के ट्रेड्स राइट में लिखिए। इस वर्कशॉप, इसको एक वर्कशॉप की तरह लीजिए, आपकी लाइफ बदल जाएगी, देखने का नज़रिया बदल जाएगा। अब लेफ्ट हैंड साइड में आपके ट्रेड्स लिख लिए, स्पाउस के ट्रेड्स राइट हैंड साइड में लिख लिए। अब देखिए कि आप एग्जैक्टली कहाँ पर फोकस करते हो, कहाँ पर आपको फोकस करना चाहिए। अगर आप देखते हो कि आपका स्पाउस ऑर्गेनाइज होना पसंद करता है तो you have to work towards yourself also to be organised. अगर आप देखते हो इस कॉलम में कि your spouse is a slow mover, then you need to work out on your pace कि कहीं आप दुनिया से आगे जाने की अगर कोशिश कर रहे हो तो यहाँ पर भी relationship में दिक्कत आएगी। अगर स्पाउस चार नंबर का है तो स्पाउस जो है वो ऑर्गेनाइज्ड होगा, तो आपको देखना है कि आप आप ऑर्गेनाइज हो जाओ। अगर स्पाउस सात, तो जो भी आपके नंबर्स आते हैं सबसे पहले उसको लिख लीजिए एंड जब आप उन ट्रेड्स को मैच करोगे तो आप देखोगे कि आपकी कमी कहाँ है, आपके पॉजिटिव पॉइंट्स कहाँ हैं, आपके स्पाउस की कमी कहाँ है, आप उनके पॉजिटिव पॉइंट्स कहाँ हैं। एंड जब आप इन पॉजिटिव पॉइंट्स को ध्यान से देखोगे तो अब आप अपने आप की लाइफ सही तरीके से देख पाओगे। रेमेडीज़ कीजिए ना, मैं कहाँ नहीं कहता हूँ, रेमेडीज़ बिल्कुल करनी चाहिए, but remedies acts as a placebo effect. Remedies आपको काम करती हैं हंड्रेड परसेंट, या आपके मानसिक समाधान भी आपको देती है कि हाँ मैं ये रेमेडी कर रहा हूँ या कर रही हूँ। पर इसके साथ साथ ज़रूरी है उनके ट्रेड्स को समझना, ये देखना कि एक्चुअल फैक्ट्स क्या है, वो इंसान चाहता क्या है। तो अगर आप इस एक्सरसाइज को ध्यान से करते हो, इस पर्टिकुलर relationship वर्कशॉप जो मैंने आपको अभी दिया है, इसको अगर ध्यान से करते हो तो आप मैक्सिमम आपके फ्रेंड्स की, आपकी, बहुत से लोगों की मदद कर सकते हो। ये वीडियो अगर आपको पसंद आता है तो प्लीज़ मेरे चैनल को भी नीचे सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को फॉरवर्ड भी कीजिए। हो सकता है किसी की लाइफ बदल जाए, किसी की लाइफ में एक बड़ा सा चेंज आ जाए। आपको भी दुआएं मिलेंगी, मुझे भी खुशी होगी कि चलो आज कुछ तो कुछ कुछ हो गया कि एक relationship तो बच गई। तो दोस्तों, numerology is all about understanding the traits of the numbers and working towards it. अगर आप नंबर्स को समझो, नंबर्स की पॉजिटिविटी एंड नेगेटिविटी को समझो तो आप एक ज़िंदगी सुधार सकते हो। अगर आप एक अच्छे काउंसलर हो, अगर आप एक थेरेपिस्ट हो एंड अगर आपके पास कोई क्लाइंट्स आते हैं तो प्लीज़ पहले उनके नंबर्स के ट्रेड्स को भी समझो। आप देखोगे कि आप उनकी लाइफ को एक नया आयाम दे पाओगे। इसी के साथ मैं इजाज़त चाहूँगा। आपका name numerologist VEVEKMANTRI. Thank you.